So hey guys, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि jio के सेटअप बॉक्स से आप इस तरह के ब्लूटूथ स्पीकर को किस प्रकार से पेयर कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। सो ये एक ब्लूटूथ स्पीकर है और इस स्पीकर को मैं आपको कनेक्ट करके बताऊंगा कि किस प्रकार से इसे कनेक्ट किया जाता है। एंड जो आपका सेटअप बॉक्स है, अगर jio का सेटअप बॉक्स है, चाहे वो jio Fiber हो, एयर फाइबर हो, सभी सेटअप बॉक्स से ब्लूटूथ जो स्पीकर होता है वो पेयर किया जाता है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको पेयर करके दिखाने वाला हूँ इस ब्लूटूथ डिवाइस को। सो वीडियो में बने रहिए दोस्तों, आपको डिटेल में बताया जाएगा कि किस प्रकार से सेटअप बॉक्स को यहाँ पे ब्लूटूथ से कनेक्ट किया जाता है। सो ये रहा हमारा टीवी का स्क्रीन और इसमें हमारा सेटअप बॉक्स लगा हुआ है। और सबसे पहले यहाँ पे आपको इसका जो सेटिंग है उसमें जाना है, सेटिंग में ओके करना है। इसमें ओके करने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे रिमोट एंड एसेसरीज है, इसमें ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पे नीचे में देख सकते हैं ऐड ब्लूटूथ एसेसरीज है, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपका ब्लूटूथ ऑन रहेगा तो यहाँ पे नाम शो करेगा, जो कि यहाँ पे देख रहे हैं एलजी का यहाँ पे ब्लूटूथ स्पीकर है। इस पर ओके करेंगे। ओके करने के बाद फिर यहाँ पे जो हमारा डिवाइस है वो देख पा रहे हैं पेयर और कैंसिल करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे हमें पेयर कर लेना है। और देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा डिवाइस है वो कनेक्टेड हो चुका है। और अब हम इसे देखेंगे कि किस प्रकार से ये जो स्पीकर है उसमें साउंड वगैरह आ रहा है वो सारा कुछ। तो ये अभी कनेक्टेड हो चुका है, जो कि एलजी का हमारा ये ब्लूटूथ स्पीकर है दोस्तों। और सबसे पहले इसे हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे हमारा जो डिवाइस है वो यहाँ पे कनेक्टेड दिखा रहा है। एंड यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग बैक करके यहाँ पे कुछ भी प्ले करके देख लेते हैं। तो सिंपली यहाँ पे बैक कर लेते हैं और बैक करने के बाद यहाँ पे हम लोग कुछ भी प्ले कर लेंगे यहाँ पे कि किस प्रकार से ये कनेक्टेड हो रहा है। एंड साउंड वॉल्यूम यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे ब्लूटूथ का ऑप्शन दिख रहा है साउंड के पास में। सो सबसे पहले यहाँ पे कोई भी एक म्यूजिक प्ले करके देख लेते हैं कि किस प्रकार से ये प्ले हो पा रहा है। सो यहाँ पे देख पा रहे हैं नाइन एक्स एम और सबसे पहले इसे ही प्ले करके यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। एंड यहाँ पे देख पा रहे हैं जो हमारा साउंड है वो ब्लूटूथ का यहाँ पे सिंबल शो कर रहा है, यानी कि ब्लूटूथ हमारा कनेक्टेड है। साउंड के बगल में यहाँ पे ब्लूटूथ सिंबल शो कर रहा है और इससे हमारा ये कनेक्टेड है ब्लूटूथ। और कोई और भी चैनल यहाँ पे हम लोग प्ले करके देख लेते हैं, कोई भी सॉन्ग वगैरह कुछ भी। सो ये हमारा यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका है। फाइनली हमारा जो ब्लूटूथ है वो यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पे जब भी हम साउंड बढ़ा रहे हैं तो यहाँ पे देख पा रहे हैं। एंड हमारा इधर जो स्पीकर है इसमें भी यहाँ पे इसका जो साउंड है वो आ रहा है। कॉपीराइट म्यूजिक की वजह से यहाँ पे मैं ज़्यादा साउंड इसमें नहीं दे रहा हूँ क्योंकि कॉपीराइट आ जाएगा, इसके वजह से इसमें साउंड उतना मैं नहीं दे पा रहा हूँ दोस्तों। बाकी ये कनेक्टेड है हमारा डिवाइस, यहाँ पे ये प्ले हो रहा है, इसमें सॉन्ग जो भी बज रहा है टीवी में वो सारा कुछ यहाँ पे सॉन्ग प्ले हो रहा है। एंड यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे भी हमारा जो ब्लूटूथ है वो यहाँ पे शो कर रहा है, यानी कि ये जो हमारा म्यूजिक है वो ब्लूटूथ यहाँ पे कनेक्टेड यहाँ पे दिखा रहा है। अगर हम इसको डिस्कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पर जो ये साउंड के पास में ब्लूटूथ शो कर रहा है वो शो नहीं करेगा। सो सबसे पहले एक बार इसे हम लोग यहाँ पे डिस्कनेक्ट करके भी देख लेते हैं कि अगर डिस्कनेक्ट करने के बाद फिर जब बजाते हैं तो किस प्रकार से यहाँ पे ये शो करता है, यानी कि जो म्यूजिक वॉल्यूम का है वहाँ पे जो ब्लूटूथ शो कर रहा है वो करता है या नहीं। सो इसी तरह से सेटिंग में जा करके सबसे पहले यहाँ पे जो इसका ब्लूटूथ है यहाँ पे जाने के बाद रिमोट एंड एसेसरीज, इसमें यहाँ पे जो हमारा कनेक्टेड है एलजी का ब्लूटूथ, इसे यहाँ से हम लोग अनपेयर कर लेते हैं, अनपेयर डिवाइस, और ये यहाँ पे अनपेयर हो गया।
सो एक बार यहाँ पे फिर से हम लोग देख लेते हैं जाकर के म्यूजिक में कि अनपेयर करने के बाद फिर जो ये ब्लूटूथ का जो सिंबल वहाँ पे दिखा रहा था सॉन्ग में वो आ रहा है या नहीं। सो हमारा ये होम स्क्रीन टीवी का, और सिंपली यहाँ पे कुछ भी हम प्ले कर लेते हैं। एंड सबसे पहले म्यूजिक में जाने के बाद कुछ भी यहाँ पे प्ले करके देख लेते हैं। और इसमें यहाँ पे जो भी हमारा जो डिस्कनेक्ट है तो हमारा जो ब्लूटूथ है वो बजेगा नहीं। और यहाँ पे जो इसका साउंड है वो सबसे पहले देखकर देखेंगे। एंड यहाँ पे देख पा रहे हैं सबसे पहले जो इसका साउंड है वो देने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं स्पीकर का ऑप्शन आ रहा है, ब्लूटूथ का ऑप्शन नहीं आ रहा। जब हमारा ब्लूटूथ पेयर था तो उसमें यहाँ पे ब्लूटूथ का सिंबल आ रहा था और अभी अनपेयर है तो ब्लूटूथ का सिंबल जो है वो नहीं आ पा रहा है दोस्तों। तो इसी प्रकार से मैं कनेक्ट करना है, आपको कुछ नहीं करना है, बस सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको रिमोट एंड एसेसरीज में जाने के बाद आपका जो भी ब्लूटूथ है उसे ऑन रखना है। ऑन रखने के बाद जो आपका उसका नाम है वो यहाँ पे ऐड ब्लूटूथ एसेसरीज में नाम यहाँ पे आ जाएगा ओके करने के बाद। और बस जो आपका है उसमें यहाँ पे ओके सिंपली कर देना है। ओके करने के बाद ये जो है आपका ये पेयर यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे पेयर का ऑप्शन है, पेयर पे ओके करने के बाद यहाँ पे कनेक्टेड हो गया है दोस्तों। सो फाइनली कुछ इस प्रकार से आप अपने ब्लूटूथ डिवाइस को पेयर कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा आसान है। सो इस प्रकार से अगर आपका कोई भी ब्लूटूथ अगर आपके घर में है डिवाइस स्पीकर तो उसे आप कनेक्ट कर सकते हैं, काफ़ी ईजी तरीके से कनेक्ट कर सकते हैं एंड प्ले कर सकते हैं। आपका जो भी म्यूजिक मूवी जो भी है उसका आप आनंद ले सकते हैं अपने ब्लूटूथ स्पीकर में दोस्तों। सो ये आपका jio fiber एयर फाइबर दोनों में ये चीज़ अवेलेबल है, आप दोनों में जाकर के देख सकते हैं। यहाँ पे भी कनेक्टेड कर देने के बाद ब्लूटूथ का जो सिंबल है वो आ रहा है। सो jio Fiber हो चाहे एयर फाइबर हो, अगर आपके पास jio का सेटअप बॉक्स है तो उसमें यह ऑप्शन दिया हुआ है ब्लूटूथ स्पीकर कनेक्ट करने का। सो फाइनली काफ़ी बढ़िया ये दिया गया है, ब्लूटूथ इस तरह से आप कनेक्ट कर सकते हैं। सो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा दोस्तों। सो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।